नमस्कार, Bihari news में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अनुष्का। Bihari news लेकर आया है अपनी एक खास सीरीज योजना आपके काम की, जिसमें हम आपको Bihar से जुड़ी योजनाओं के बारे में तमाम जानकारियां देंगे जो आपके काम आ सकती है। तो बिना देर किए हम आगे बढ़ते हैं अपने वीडियो के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे योजना के बारे में जो बेरोजगार युवाओं के लिए फायदेमंद साबित होने वाला है। हम बात कर रहे हैं बिहार मुख्यमंत्री स्वयं सहायता भत्ता योजना की। यह योजना मुख्यमंत्री के महत्वाकांक्षी सात निश्चय योजना के अंतर्गत आता है, जिसके अनुसार आर्थिक हल युवाओं को बल के तहत युवाओं को आर्थिक मदद देने का लक्ष्य है। Bihar के नौजवानों के लिए Bihar सरकार ने मुख्यमंत्री स्वयं सहायता भत्ता योजना की शुरुआत की। अगर आप भी Bihar में रहते हैं और बेरोजगारी की समस्या का सामना कर रहे हैं तो आप इस योजना के माध्यम से सरकारी मदद हासिल कर सकते हैं। अब आपको योजना के बारे में विस्तार से बताते हैं। मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना या MNSSBY या फिर बेरोजगारी भत्ता योजना के तहत 12वीं पास Bihar के 20 से 25 साल के युवाओं को रोजगार तलाशने में आर्थिक सहायता के रूप में हर महीने हजार रुपये बेरोजगारी भत्ता दिया जाता है। इसमें किसी युवा को अधिकतम 2 साल तक बेरोजगारी भत्ते का लाभ मिलता है। इसका लाभ लेने के लिए युवाओं को कुशल युवा प्रोग्राम यानी कि KYP में 3 महीने की बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग व भाषा संवाद का प्रशिक्षण लेना जरूरी है। यहाँ आपको यह भी बता दें कि रोजगार की तलाश शुरू करने की तारीख से 2 साल की अवधि के बीच अगर युवा को रोजगार मिल जाता है तो बेरोजगारी भत्ता मिलना बंद हो जाता है। अब हम आपको बताते हैं कि इस योजना के लिए कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं। इस योजना के आवेदन के लिए आवेदक की उम्र 20 से 25 साल के बीच होनी चाहिए। आवेदक Bihar सरकार से मान्यता प्राप्त स्कूल से 12वीं पास किया होना चाहिए। इसके साथ ही आवेदक 12वीं कक्षा से आगे की पढ़ाई ना कर रहा हो और रोजगार की तलाश में रहे, तभी इसका लाभ पा सकते हैं। इसके अलावा आवेदन करने वाला युवा Bihar के उस जिले का स्थायी निवासी हो जिस जिले के पंजीकरण केंद्र में आवेदन फॉर्म जमा कर रहा हो। यहाँ आपको ये भी बता दें कि बेरोजगारी भत्ता पाने के लिए आवेदक को किसी अन्य स्रोत जैसे कि स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना आदि से शिक्षा ऋण, छात्रवृत्ति या फिर भत्ता आदि नहीं मिल रहा हो, तभी वे बेरोजगारी भत्ता के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदक के पास अपने रोजगार का कोई साधन ना हो, आवेदक को श्रम संसाधन विभाग द्वारा संचालित भाषा संवाद एवं बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग लेना जरूरी है और KYP training का प्रमाण पत्र पेश करने के बाद ही योजना का लाभ मिल सकता है। अब हम आपको बताते हैं कि MNSSBY में आवेदन के लिए जरूरी कागजात क्या-क्या लगेंगे। इसके लिए 12वीं एवं 10वीं कक्षा पास करने का प्रमाण पत्र जिसमें जन्म तिथि लिखी हो, आवासीय प्रमाण पत्र, खाता संख्या एवं पासबुक की फोटोकॉपी, आधार कार्ड का होना आवश्यक है। अब आपको आवेदन करने की प्रक्रिया के बारे में बताते हैं। Bihar के जो भी इच्छुक बेरोजगार युवा इस योजना के तहत आवेदन करना चाहते हैं तो उन्हें पहले शिक्षा विभाग, विकास और श्रम संसाधन विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, जिसके बाद आपके सामने होम पेज खुल जाएगा।
इस होम पेज पर आपको न्यू एप्लीकेंट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिखाई देगा। आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने अगला पेज खुल जाएगा। इस पेज पर आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म दिखाई देगा। आपको इस रजिस्ट्रेशन फॉर्म में पूछी गई सभी जानकारियां जैसे कि आपका नाम, email ID, Aadhaar number, mobile number आदि भरना होगा। उसके बाद आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपके मोबाइल पर आए ओटीपी को फॉर्म के बॉक्स में भरना होगा। फिर आपको कैप्चा कोड भरकर सबमिट के बटन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको इसके लिए मांगे गए सभी दस्तावेजों की स्कैन्ड कॉपी को अपलोड करना होगा। इसके बाद आप रजिस्टर्ड हो जाएंगे और लॉगिन करने के लिए आपको होम पेज पर जाना होगा। इसके बाद लॉगिन फॉर्म में आपको यूजर नेम, पासवर्ड और कैप्चा कोड डालकर लॉगिन बटन पर क्लिक करना होगा। इस तरह आपका पंजीकरण पूरा हो पाएगा। अगर आप इस योजना का लाभ पाने के लिए ऑनलाइन आवेदन करते हैं तो ऑनलाइन आवेदन करने के बाद 30 दिन के अंदर सारे जरूरी दस्तावेज के साथ आपको डीआरसीसी के कार्यालय में दस्तावेज का सत्यापन भी कराना होता है। मगर आप अगर ऑफलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो आपको इसके लिए फॉर्म भरकर जरूरी दस्तावेजों के साथ अपने डीआरसीसी ऑफिस जाना होगा, जहां आपका पंजीकरण कर लिया जाएगा। मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता बेरोजगारी भत्ता के तहत इस वित्तीय वर्ष 2021-22 से हर साल सवा लाख नए युवाओं को बेरोजगारी भत्ता देने की तैयारी हो रही है। इसके लिए अगले पाँच सालों में 750 करोड़ की योजना का प्रस्ताव तैयार किया गया है। इसके लिए रजिस्ट्रेशन भी शुरू है। आपके रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया सही सही पूरी हो जाने के बाद Bihar सरकार द्वारा दो साल तक प्रति माह एक हजार रुपये की धनराशि सीधे आपके बैंक अकाउंट में स्थानांतरित कर दी जाएगी। आप इसके लिए अन्य जानकारी के लिए W W W dot सात निश्चय युवा U P mission dot Bihar dot G O V dot in link पर जा सकते हैं। तो ये थी मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना यानी कि MNSSBY से जुड़ी वो तमाम जानकारियां जो आप जानना चाहते थे। इसी तरह हम ऐसे ही किसी योजना के बारे में आपको अपनी नई सीरीज योजना आपके काम की के अगले वीडियो में बताएंगे। आपको ये वीडियो कैसी लगी और आप आगे किस योजना के बारे में जानना चाहेंगे, ये आप हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताएं। तब तक के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।